तो मैं आज आप लोगों को जायसी जी के बारे में बताने वाला हूँ। तो जो भी हिंदी में सब्सिडी लिए हुए हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है। तो आप लोगों का एग्ज़ाम डेट भी पता होगा और हम बता भी चुके हैं एक वीडियो में। तो हम लोग सीधे स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जायसी किस काल खंड के अंतर्गत मान्य है? तो इनका है भक्ति काल। कौन सा है? भक्ति काल। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि जायसी की प्रसिद्धि किस रूप में है? तो आपको सूफी के रूप में, यानी सूफी कवि के रूप में। जायसी जी कैसे प्रसिद्ध है? तो सूफी कवि के रूप में। आप लोगों को बस एक बार ध्यान से देखना है, सुनना है और आपको याद हो जाएगा। फिर आपका है अगला क्वेश्चन कि जायसी किसके प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं? तो प्रेमाश्रयी काव्य धारा, प्रेमाश्रयी काव्य धारा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि जायसी का जन्म, जायसी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका है जायस संजयरा, संजयरा केला, यानी जायसी का जन्म जायस, यानी इसी से आपका इसका जन्मदिन मतलब सॉरी जन्म कहाँ हुआ था वह स्थान पता चल जाएगा, ठीक है। इसलिए इसमें इतनी कंफ्यूजन नहीं, आराम से इसको दिमाग में सेट करके रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि जायसी का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और कहाँ हुआ था? तो जायस, ऐसे करके ध्यान में चौदह सौ बिरानवे में। चौदह सौ बिरानवे में अगर आप लोग जानते होइएगा तो अमेरिका का खोज किया था कोलंबस ने, ठीक है। तो अगर उस वो वाले बात अगर याद है तो समझ जाना है, उससे सेट कर लेना है, और नहीं तो आपको ऐसे ही याद रखना होगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि जायसी जी का निधन कब हो गया? तो ये पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में ये निधन कर गए। फिर आपकी अगली क्वेश्चन है कि जायसी का काव्य भाषा क्या थी? तो ये थी अवधि। क्या थी? अवधि। इस तरह से एक क्वेश्चन पूछा भी आप लोगों के एग्जाम में गया था। तो तुलसीदास किस भाषा में शायद रामायण लिखी थी? तो अवधि, ऐसे करके कुछ लिखा हुआ था, क्वेश्चन आया हुआ था। तो आप लोगों को क्वेश्चन का जो पूछा हुआ था ऑल का करवा चुके हैं लगभग जो भी पेपर मेरे पास आए हैं। फिर आपका अगला है कि जायसी किस काव्य परंपरा में मान्य है? तो ये है प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि सूफी काव्य, सूफी काव्य परंपरा से संबंध जायसी रचित प्रतिनिधि ग्रंथ कौन सा है? तो ये है पद्मावत। कौन सा है? पद्मावत। आपका अगला क्वेश्चन है कि पद्मावत जैसी जैसी कृत किस प्रकार का काव्य है? तो ये है महाकाव्य। फिर आपका अगला क्वेश्चन, पद्मावत के कथा नायक का नाम क्या है? तो राजा रत्न सेन। क्या है? राजा रत्न सेन। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, रत्न सेन कहाँ के राजा थे? तो ये है चित्तौड़ के। कहाँ के? चित्तौड़ के। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि पद्मावत की कथा नायक का क्या नाम है? तो पद्मावती। पद्मावत है तो पद्मावती, ये भी मिलता जुलता है तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। पद्मावती कहाँ की राजकुमारी थी? तो ये है सिंहल, सिंहल द्वीप। क्या है? सिंहल द्वीप है, ठीक है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि राजा ग-, गंधर्व सेन कौन थे? तो ये थे पद्मावती के पिता और सिंहल द्वीप के राजा, यानी दोनों थे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि तोता का क्या नाम है? तोता का क्या नाम है? तो हीरा मन। हीरा मन, तोता यानी हीरा मन, इसको दिमाग में रखना, यहाँ हीरा है, मन हीरा है, तो हीरा मन जो है यह इसका करेक्ट आंसर है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि पद्मावत में जीवात्मा का प्रतीक किसको माना गया है? तो ये राजा गंधर्व सेन को। किसको? राजा गंधर्व सेन को। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि पद्मावत में हीरामन को किसका प्रतीक माना गया है? तो ये है गुरु का। क्या है? गुरु का। फिर आपका अगला क्वेश्चन है पद्मावत में परमात्मा का प्रतीक किसको माना गया है? तो इसका आपका आंसर है पद्मावती को। फिर आपका अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कि पद्मावत में नागमती किसका प्रतीक है? तो यह है गोरख धंधा का, गोरख धंधा का। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि नागमती, क्वेश्चन नागमती कौन है? तो यह है राजा रत्नसेन की रानी और गोरख धंधा का प्रतीक, ठीक है, यानी दोनों है, तो ये सी इसका करेक्ट आंसर है। इस तरह से हम लोगों ने जायसी जी के बारे में 21 क्वेश्चन कर चुके हैं और क्वेश्चन अगले वीडियो में करेंगे। वीडियो लेंदी ना हो जाए इसलिए यहीं पर इस वीडियो को स्टॉप करते हैं। अगर आप लोगों के लिए हेल्पफुल है और आप चाहते हैं कि कोई और भी इस का यूज कर सके तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। और अगर जो नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह का वीडियो जब भी डालें आप लोगों के पास जल्द ही पहुंच जाए। तब तक आप लोग पढ़ाई की तैयारी कीजिए, यानी एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए और पढ़ते रहिए। Thank you for watching.